प्रस्तुतकर्ता यस बैंक India बोले yes health insurance partner Apollo Munich health insurance.
नमस्कार, आप देख रहे हैं Zee Business, आपके साथ मैं हूं अनुया यादव। Modi Booster 2018 बजट की हमारी एक और खास पेशकश हम आपके सामने लेकर आए हैं और आज का हमारा जो टॉपिक है कंज्यूमर स्पीक्स, हम इसे इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हम जानना चाहते हैं कि आखिर कंज्यूमर क्या चाहता है, क्या है उसकी डिमांड, क्या वो सोचता है इस बजट के बारे में और क्या है वित्त मंत्री अरुण जेटली जी से उम्मीदें। खास बात यहां पर यह है कि 2019 में ये सरकार दोबारा चुनावों में जाएगी और उससे पहले का ये आखिरी फुल बजट है। एक और इंपॉर्टेंट चीज, पिछले साल सरकार ने जीएसटी की शुरुआत की थी और जीएसटी के बाद का ये पहला बजट है, तो इसलिए क्या सस्ता हुआ क्या महंगा हुआ ये आपको इस बार बजट में देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि जब जब जीएसटी काउंसिल की बैठक होगी उसमें उस तरह के बदलाव होंगे। लेकिन क्या फिर भी इंपॉर्टेंट हो सकता है इस बजट में, इस पर हम बातचीत करेंगे। आम आदमी क्या सोचता है, क्या चाहता है, ये सब आपको आम आदमी की आवाज सुनवाएंगे, यानी कि कंज्यूमर की आवाज सुनवाएंगे। स्टूडेंट्स यहाँ पर हैं, साथ में कुछ वर्किंग प्रोफेशनल्स भी हैं यहाँ पर, उनसे जानेंगे कि उनकी डिमांड क्या है, क्या सोचते हैं इस बजट के बारे में। और तीन खास मेहमान मेरे साथ हैं, उनसे आपका तारुफ करा देते हैं। एल मानसिंह साहब है, former consumer affairs secretary, Bejon Mishra consumer activist मेरे साथ हैं और अंकित खंडेलवाल जो कि सीओओ हैं यूनिकॉमर्स ई सॉल्यूशंस के। आ, ये तीनों खास मेहमान हमारे साथ हैं और आप तीनों का बहुत बहुत स्वागत है इस कार्यक्रम में। आ, आपके पास आऊं उससे पहले मैं यहाँ जो लोग बैठे हैं उनसे समझना चाहूंगी, पिछले बजट के मुकाबले इस बजट से यानी कि पूरे एक साल में आप क्या बेहतर कर पाए हैं, अपनी सेविंग्स बेहतर कर पाए हैं यानी कि इन्वेस्टमेंट बेहतर कर पाए हैं, या फिर आपको लगता है कि महंगाई की मार से आप परेशान हैं?
पहले के कंपैरिजन में अब ज़्यादा महंगाई हो चुकी है, क्योंकि कभी-कभी हम जब कुछ वेजिटेबल लेने जाते हैं तो रेट उसके हाई हो जाते हैं, जैसे प्याज के रेट हाई हो जाते हैं तो हम Buy नहीं कर पाते हैं, फिर हम अवॉइड करते हैं वो चीज़ें।
हम्म हम्म
तो इसलिए कि कोई कोई चीज़ें हमको छोड़नी पड़ती है इस चक्कर में, क्योंकि रेट बढ़ जाते हैं।
हम्म। क्या आप खर्चा ज्यादा कर रहे हैं या सेविंग्स ज्यादा कर रहे हैं? अगर मैं इस सवाल को इस तरह से पूछूं तो क्या कहना चाहेंगे?
खर्चा ज़्यादा कर रहे हैं।
खर्चा ज्यादा हो रहा है, किस तरह से खर्चा ज्यादा हो रहा है?
आ, कि डेली यूजेबल थिंग्स भी आजकल एक्सपेंसिव हो गई हैं, तो उन पे भी ज़्यादा हमारा इन्वेस्ट हो रहा है और इस वजह से सेविंग थोड़ा कम हो रहा है।
हम्म सेविंग्स कम हो रही है। आप कुछ कहना चाहेंगे पीछे?
पेरेंट्स पे डिपेंडेंट है तो एक्सपेंस ही ज़्यादा हो रहा है, सेविंग्स हो ही नहीं पा रही है।
हम्म हम्म एक्सपेंसेस ज्यादा हो रहे हैं। मानसिंह सर, आपसे समझना चाहूंगी सबसे पहले, ये पिछले एक साल का सिनेरियो है, कुछ लोगों को आपने यहाँ पर सुना, जीएसटी लागू हो गया लेकिन उसके बाद भी लोगों का ये कहना है कि हम बचत ज्यादा नहीं कर पा रहे हैं और खर्चा ज्यादा हो रहा है।
हम मानते हैं कि ये एक परसेप्शन है, क्योंकि जितने भी इकोनॉमिक सर्वे अभी तक का जिसका रिजल्ट्स हमारे पास है, ये बताता है कि there is increasing income और जब परसेंटेज ऑफ इनकम जो हम स्पेंड करते हैं वो धीरे धीरे कम होता जा रहा है।
हम्म
Means you have more disposable income and that is why you can go to any market, कहीं पे भी जाइए, कोई ये वहाँ देखिए वाइट गुड्स एटसेट्रा। आप ये जो लेडी बताई कि वो सब्जी हम बहुत महँगा हो गया है, आप कोई भी सब्जी मार्केट पे जाइए, दुनिया भर का इम्पोर्टेड फ्रूट्स, और ये भी हमारा एक परसेप्शन है कि कोई वाशिंगटन एप्पल को हम दो सौ रुपये किलो हम खरीद लेंगे, कोई सवाल नहीं उठाएँगे, लेकिन वो प्याज का भाव चालीस रुपया हो गया है तो उस पर हम कहेंगे कि ये Modi सरकार क्या कर रहा है।
जो कंज्यूमर है सर, वो तो एंड ऑफ द डे दो सौ रुपए का एप्पल खरीदना ना या नहीं खरीदना वो उसकी चॉइस हो सकती है, लेकिन प्याज जैसी चीज जो रोजमर्रा में इस्तेमाल होने वाली चीजें हैं, अगर उसके दाम सौ रुपए तक पहुँच जाएँगे तो फिर तो आदमी की थाली से जो मेन कंपोनेंट है, सब्जी आपकी बनेगी, आप चटनी बनाएँगे, हर चीज में इस्तेमाल होने वाला प्याज जिसके लिए मैं अगर सौ रुपए दूँगी तो फिर आम आदमी कहाँ जाएगा?
बहुत सही आपने बताया कि लेकिन जब आप दिल्ली में आप सौ रुपया दे रहे हैं उसी प्याज के लिए, वहाँ जो फार्मर है महाराष्ट्र में वो वो सड़क पे वो प्याज फेंक रहा है, कहा कि हमको तो ढाई रुपया मिल रहा है, हम तो नुकसान में जा रहे हैं, हम तो बर्बाद हो गए हैं।
हम्म, ये काम तो फिर राज्य सरकारों का और सेंट्रल गवर्नमेंट का है, क्योंकि बहुत सारे फार्मर्स ये भी कहते हैं कि वेयर हाउसेस की कमी है। वेयर हाउसिंग की कमी होने की वजह से हम बहुत सारा अनाज हो या सब्जी हो उसे सही तरीके से स्टोर नहीं कर पाते। बेजॉन, हमने बहुत बार ये बातें सुनी हैं।
केवल वेयर हाउसिंग नहीं, <clears throat> हम लोगों के देश में कोल्ड चेन व्यापक रूप से नहीं आया है। यू सी, कोल्ड चेन आना बहुत जरूरी है क्योंकि हमारे देश में अभी भी you know sixty seventy percent अनाज बोलिए या मतलब फल बोलिए या you know all the essential agricultural produce बोलिए, वो वेस्ट हो रहा है।
हम्म।
You see, सही कीमत इसलिए नहीं मिल रहा है कंज्यूमर को क्योंकि हम आपको बताएँ, जैसे प्याज का जो एग्जाम्पल आप दिए या आलू का दिए, you know फार्मर्स को यदि हमको सही प्राइस दिलाना है तो हमको इंटरमीडिएरी, जैसे मान सिंह साहब ने कहा, इंटरमीडिएरी को कम करना होगा।
हम्म।
इंटरमीडिएरी कम करके फार्मर टू कंज्यूमर कैसे हम लोग एक प्रॉम्प्ट, एक एफिशिएंट मैनर से ला सकेंगे, उससे क्या होगा कि कंज्यूमर को भी कम पैसे में उपलब्ध होगा।
हम्म। सबसे पहली आवाज या सबसे पहली चीज जो कोई भी कंज्यूमर डिमांड करता है वो ये कि महँगाई को थोड़ा काबू में कर, कम किया जाए किया जाए। और मानसिक साहब, इसमें समझ में ये आता है कि एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए वित्त मंत्री जी को कुछ ऐसी पॉलिसीज या कुछ ऐसे कदम उठाने होंगे ताकि एग्रीकल्चर सेक्टर को और बूस्ट मिले और खाने पीने की चीजें कम से कम यहाँ पर सस्ती हो।
प्राइस फ्लक्चुएशन क्यों होता है? आलू में क्यों होता है, प्याज में क्यों होता है, अब एनी एनी प्रोड्यूस, क्योंकि हार्वेस्ट एक टाइम पे आता है, आपका सारा साल उसको उस पर चलेगा, तो जैसे हार्वेस्ट होगा प्राइस ये हो जाएगा, तभी वो फार्मर जाके रास्ते में फेंकते हैं।
हम्म ड्रॉप हो जाएगा। हम्म
अच्छा, उसको ट्रेडर्स खरीद लेते हैं पूरा करके, धीरे धीरे वो प्राइस बढ़ता जाएगा, so they take the lion share. अच्छा, ये हम कैसे रोक सकते हैं, कैसे रेगुलेट कर सकते हैं? You have to introduce forward trading.
हम्म
वो फॉरवर्ड ट्रेडिंग के लिए, and not the old type of forward trading के जो खाली ट्रेडर्स कर रहे हैं, वो
तो क्या सुझाव दे सकते हैं वित्त मंत्री जी को इस बजट में इस पर काम करने के लिए?
डेफिनेटली आप अलाउ कर दीजिए कि भाई एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस के लिए आप, अब हम नहीं कह रहे हैं कि भाई एपीएमसी एक्ट को खत्म कर दो, क्योंकि ये स्टेट एक्ट है, वो रा, राज, कोई भी बीजेपी हो, कांग्रेस हो, कोई भी सरकार हो, वो कंट्रोल छोड़ने के लिए कोई तैयार नहीं होगा।
हम्म हम्म ठीक है।
तो हम कहेंगे कि भाई ठीक है, फार्मर को ऑप्शन दे दो, फार्मर वो मंडी में बेचेगा या कारगिल को बेचेगा या जिसको मर्जी बेचेगा, उसको छोड़ दीजिए।
हम्म ठीक है सर, ठीक है,
एंड एंड फॉरवर्ड ट्रेडिंग में आप अलाउ कर दीजिए अंडर ए वो act is 1954 act, वो टोटली ऑब्सोलीट, वो उसका आप पार्लियामेंट से पास कर दीजिए। पार्लियामेंट तो फंक्शन ही नहीं करता है, आप एक्ट कहाँ से लाओगे?
ठीक है। एक एक अब अब दूसरी दूसरे मुद्दे पर आ जाते हैं। तो जो कंज्यूमर है, जो आम आदमी है, वो ये सोचता है सर कि टैक्स स्लैब में बदलाव होना चाहिए। मेरा कहने का मतलब ये है कि आप इस लिमिट को ढाई लाख रुपए से बढ़ाकर तीन लाख रुपए कर दीजिए, क्योंकि सेविंग्स के नाम पर कुछ नहीं हो रहा है।
नहीं नहीं, क्यों क्यों तीन लाख, क्यों नहीं दस लाख?
कि हाँ।
नहीं, हम हमको नहीं समझ में आ रहा है। You see income tax, in fact आप हमसे यदि पूछे, इनकम टैक्स तो हमारे देश में होना ही नहीं चाहिए। गायब करके दो परसेंट तो इनकम टैक्स देते हैं, उसको रखोगी क्यों?
हम्म बिल्कुल सर, बहुत बहुत बड़ा, बहुत जो जो वर्किंग क्लास है वो यही सोचता है कि पूरे देश का बोझ मैं उठा रहा हूं, तो आप मेरी सेविंग्स के लिए कुछ कुछ मेरे लिए बेहतर कीजिए यहाँ पर।
You see, तो हम ही तो ये हम तो ये सुझाव देंगे सरकार को, करेक्ट करेक्ट। तो आप आप यदि हमारा इनकम टैक्स हटा देते हैं तो उससे जो सेविंग होगा हमारा, वो एटलीस्ट तो हम सेव कर सकते हैं ना अपना फ्यूचर के लिए, like you know whether it is for my pension, for my सोशल सिक्योरिटी, हमारा कई जो चीज़ जो सरकार को देखना चाहिए, हमारा मतलब हेल्थ केयर का खर्चा जो सरकार को देखना चाहिए वो नहीं देख पा रहे हैं।
हाँ। हम्म हम्म हम्म
इसलिए हम तो चाहेंगे कि आप हमको इनकम टैक्स से वंचित कर दीजिए।
बेजॉन सर, लेकिन फिर इसमें सरकार कहेगी that we are a developed developing economy, we are not a developed economy, तो हम इतनी सारी छूट भी नहीं दे सकते।
सो, अभी तो जीएसटी आ गया and you are you are moving towards developed economy.
ठीक, हाँ,
India is going to be a developed economy. तो धीमे धीमे आपको माइग्रेट करना होगा, you know through the our old and you know ancestral जो रिजीम था उससे हम लोग को मॉडर्नाइज। Modi जी भी बोल रहे हैं न्यू India. अब न्यू India क्या है? New India, new India is no income tax.
हम्म, ठीक है। अंकित, आप आपका पॉइंट ऑफ व्यू समझना चाहूंगी, आप क्या सोचते हैं इस पर? क्या फीजिबिलिटी दिखती है? डिमांड बहुत ज्यादा नहीं है आम आदमी की, वो कह रहा है कि आप ढाई लाख से बढ़ाकर इसे तीन लाख, साढ़े तीन लाख इतना कर दीजिए ताकि मेरी जेब में थोड़ा और पैसा रह जाए।
मुझे लगता है कि आप ढाई लाख से तीन लाख कर दीजिए, साढ़े तीन लाख कर दीजिए, I think consumer को टैक्स देने में प्रॉब्लम नहीं है। If consumer को उस टैक्स के बिहाफ पे उसकी जो गवर्नमेंट की जो सर्विसेज हैं वो यदि ढंग से मिले, यदि एजुकेशन मिले, यदि हेल्थ केयर मिले, तो कोई भी कंज्यूमर उतना टैक्स देने के लिए कोई परेशानी नहीं है।
हम्म
बट अभी गवर्नमेंट को इसीलिए free education, free health care, इन सब चीज़ों पे फोकस करना चाहिए। If they can provide those services then I think consumers can easily pay you know higher taxes to the government because
Not only that, you know, Anunya, हम एक सवाल उठाना चाहते हैं आपके माध्यम से, एंड Zee Business बहुत ही बढ़िया काम कर रहे हैं। What I want to say is, आप एजुकेशन सेस ले आए हैं,
हम्म
आप कुछ और भी सेस ले आते हैं कोई ना कोई कारण से, you know road development तो फलाना सेस। तो मेरा कहना है कि या तो आप सेस लाइए या तो टैक्स लाइए।
हम्म
आप टैक्स भी लोगे फिर सेस भी लोगे, और फिर हम देखते हैं कि आप सेस कलेक्ट करने के बाद भी वो पैसे यूज नहीं हो रहा है, तो उससे फायदा क्या हो रहा है? तो यदि
आप लोग भी आप लोग भी यही मानते हैं कि टैक्स तो आप देने को तैयार हैं, लेकिन उस तरह की सुविधाएं मिलनी चाहिए।
जैसे हम टैक्स पे करते हैं, हर जीएसटी हो चाहे इनकम टैक्स हो, हम हर जगह टैक्स पे करते हैं, मगर वो उस तरह से हमें वो इंफ्रास्ट्रक्चर या फिर हमें फैसिलिटीज़ नहीं मिल पाती हैं आज की।
मानसिंह साहब, ये बहुत बार हमने सुना है, एक मिडिल क्लास आदमी ये सोचता है कि मैं सबसे पहले मेरी सैलरी से टैक्स लिया जाता है, सेस की बात बेजॉन जो यहाँ पर कर रहे हैं वो भी सही है, लेकिन उस तरह की सुविधाएं नहीं मिल रही हैं, तो इस दिशा में भी काम करने की जरूरत है।
बिल्कुल, ये बहुत जरूरी है। दो चीज है, एक तो बहुत कम लोग, दो परसेंट भी नहीं, दो परसेंट से कम लोग इनकम टैक्स भरते हैं, लेकिन किसी भी शादी पे जाइए, किसी भी फंक्शन पे जाइए, जिस ढंग से पैसा खर्च होता है, with all the claim of the government की ब्लैक मनी हम खत्म कर दिए वगैरह, you you can make out वो कोई बजट में, लास्ट बजट में I think Mister Arun Jaitley gave this example कि खाली वो compare the number of high end cars being purchased and number of people who are paying income tax. तो एक तो आपको टैक्स बेस को वाइडन करना पड़ेगा and those who are earning must pay, नहीं तो आप, I will agree with him कि भाई फिर जो लोग अवॉइड नहीं कर सकते उनके ऊपर आप सब ठोक देते हो। सेकेंड थिंग, एक चीज successive governments over a long period have neglected infrastructure in general, social infrastructure in particular. उसमें आप लोग जो कंप्लेन कर रहे हो कि एजुकेशन आप कोई लोअर मिडिल क्लास फैमिली से है तो अफोर्ड नहीं कर पा, फैमिली अफोर्ड नहीं कर पाएगा, तो उसको सरकार कहेगा कि जाके बैंक से लोन ले लो। इतना आसान चीज नहीं है, ठीक है। वाई ये you know अगर opportunity, if this is going to be the land of opportunity जो मिस्टर Modi क्लेम कर रहे हैं, then education is the medium. Education के लिए अगर आप सबको अलाउ नहीं करोगे, द लोएस्ट, ये कोई लैंडलेस लेबरर का लड़का अगर लड़की कोई अच्छा ये करे जाके वो he or she can study up to any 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 level, that is that is what should be done. So for this I would like to remind the government through your channel कि Modi जी ने कहा कि less government, least government, more governance. Okay, वही आप आप जो अगर आप टैक्स भर रहे हो, अच्छा उसका अगर सेवेंटी फाइव परसेंट और सेवेंटी परसेंट वो ब्यूरोक्रेट्स का सैलरी पे जा रहा है, so naturally people will complain, जो दे रहे हैं उनको ये करेगा क्या हो रहा है। हम
यानी कि सर जो समझ में आता है वो ये कि टैक्स स्लैब बढ़ना चाहिए, हाँ। दूसरा एजुकेशन सेक्टर पर भी सरकार को और ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है।
एजुकेशन, हेल्थ, Social infrastructure,
Education, health and social infrastructure, इन पर ध्यान देने की जरूरत है। हाँ। एक और चीज
And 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 lesson they must show, बहुत टेंजिबल रूप से उनको दिखाना चाहिए कि हम सरकारी तंत्र को चलाने के लिए हम अब कम पैसे खर्चा कर रहे हैं। तो आ, कहीं ना कहीं हमारे फॉर्मर ब्यूरोक्रेट्स एग्री करेंगे कि कहीं ना कहीं ये दिखना चाहिए कि ब्यूरोक्रेट्स के तनख्वाह भी घटना चाहिए, बढ़ना नहीं चाहिए। <laughs> इसी उनका पेंशन भी कहीं ना कहीं घटना चाहिए, बढ़ना नहीं चाहिए।
सर इससे उलट मैं ये चाहूंगी कि इस बार घोषणा कुछ ऐसी हो कि हम इतने नंबर ऑफ जॉब्स जो है वो जनरेट करेंगे। आप तनख्वाह मत घटाइए, आप पेंशन मत घटाइए, लेकिन आप जॉब्स उतनी क्रिएट कीजिए ताकि जो यूथ है उसे किसी तरह की परेशानी ना हो।
आ, आ, नहीं नहीं आ, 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 आप आप बहुत वैलिड पॉइंट रेज किए हैं। एक तो सभी लोग क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि जॉबलेस ग्रोथ, अच्छा लोगों को जॉब्स नहीं मिल रहा है। हम्म। आप पढ़ाई करके आप एमबीए के बाद एमबीए ग्रेजुएट सभी लोग बन जाते हैं आजकल, उसके बाद कहेंगे कि नौकरी नहीं है तो हम क्या करेंगे।
सर आप प्लीज ये जरूर बताइए लोगों को कि सरकारी तंत्र में इतना रश क्यों होता है जॉब के लिए, क्योंकि जॉब सिक्योरिटी है। यानी आप काम ना भी करो तो आपको कोई भगाने वाले नहीं है।
तो भी आपको सैलरी।
तो
Accountability and deliver, you know the responsibility to deliver वो है नहीं। सेकंड थिंग आप you know जिक्र करना चाहूंगा कि मार्गरेट थैचर जो she carried out massive reforms which in India we claim to have done but बहुत कम किए हैं। उस समय वो British economy also was on its knees when when she took over. उन्होंने देखा कि भाई इन्फ्लेशन जैसे हम यहाँ तो बहुत कम हो गया है, पहले जैसे डबल डिजिट इन्फ्लेशन वहाँ ब्रिटेन में हो रहा था, तो वो वो ये कहा कि भाई इन्फ्लेशन क्यों कम नहीं हो रहा है, ये हम पॉलिसी ये कर रहे हैं। तो देखा कि the bureaucracy was hardly bothered because their pay was indexed to the inflation, so it was neutralized.
Jobs तो इम्पोर्टेंट है, जॉब्स जनरेट करना, लेकिन जॉब्स का मतलब ये नहीं है कि आप हाई एंड जॉब्स ना जनरेट करें। अब सोचिए, आप खुद ही एग्जाम्पल दे रहे हैं कि PhD, MBAs, you know IIT pass out, इनके लिए उस तरह की हाई एंड जॉब्स ही नहीं है, जिसके बाद यही वो स्टूडेंट्स हैं, यही वो लोग हैं जो दूसरे देश में जाकर काम करते हैं, या फिर उन्हें uh, अपने लेवल से नीचे की जॉब पर एडजस्ट करना पड़ता है कई बार।
नो नो बट बट
एक तो the quality of education is uh, less said the better. इसीलिए India is the country which sustains universities in the US, UK, Australia, वो आके एडमिशन मेला करते हैं इधर, आप अटैचमेंट देखते होंगे। And people who the parents who can least afford, वो 20 लाख पर ईयर करके ये बच्चों को भेजते हैं because they think that they will have a better life by going to universities abroad than here. एक तो quality of education. India is a country of entrepreneurs, entrepreneurship is in our blood. हम ये क्यों नहीं बच्चों को सिखाते हैं कि भाई अपना धंधा करो, you know you will have a much better life and you have and the job creation takes place there. Class का हाँ।
Mansingh sir, मैंने जो आप यंग एंटरप्रेन्योरशिप की बात कर रहे हैं, जब यंग एंटरप्रेन्योर से हम बात करते हैं तो वो ये कहते हैं कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की बात तो सरकार करती है, लेकिन उसमें अभी भी बहुत सारी परेशानियां हैं, बहुत सारे हर्डल्स हैं, इनसे भी पार पानी होगी। अंकित, मैं आपसे समझना चाहूंगी कि आपको लगता है कि इस बार का बजट कैसा होगा? पॉपुलिस्ट होगा, रिफॉर्मिस्ट होगा, या फिर सरकार बहुत ही बैलेंस लुकआउट लेकर यहां पर चलेगी?
आई थिंक uh, uh, थोड़ा सा बैलेंस्ड व्यू होगा क्योंकि 2019 में इलेक्शंस आ रहे हैं तो गवर्नमेंट को वो सब भी दे, देखना है कि they should be you know able to compete in that election but last दो साल एक साल में जो चीज़ें करी हैं गवर्नमेंट ने उसको और इम्प्रूव करने के लिए फॉर एग्जांपल डिजिटल पेमेंट्स का uh, को पुश करने के लिए जीएसटी को और इम्प्रूव करने के लिए गवर्नमेंट uh, कुछ एक्शंस लेगी and I think which is very required because once you take any action आपको उसके बाद उसको पुश करने के लिए you have to take you know multiple actions so digital payment के लिए अभी गवर्नमेंट ने जो बढ़ावा दिया है नए नए स्टार्टअप्स आ रहे हैं जो डिजिटल पेमेंट को पुश कर रहे हैं लेकिन अभी उसमें बहुत सारी चीज़ें और करना बाकी है।
यानी कि शुरुआत अच्छी हुई है लेकिन काम अभी और कुछ कर रहा है।
या।
सर आपके क्लोजिंग रिमार्क्स
नहीं हम ये आ, आप बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आप सही बता रहे हैं कि हम हम it's very easy to say कि भाई आप don't look for jobs go for startups India में because of obsolete and totally outdated laws regulations and practices and a vast bureaucracy वो भी तो उनका एग्जिस्टेंस जस्टिफाई करने के लिए आप सिंपल थिंग आप एक डेथ सर्टिफिकेट बर्थ सर्टिफिकेट ले, ले लेने के लिए जाइए किसी गवर्नमेंट ऑफिस में क्या कैसा चल रहा है आपको आपको पता है।
Vijay on your closing comments
No my closing comment is इस बजट में हम लोग ये देखना चाहेंगे because it will be very calibrated budget क्योंकि सरकार के पास बहुत ज़्यादा एल्बो रूम भी नहीं है, इतने पैसे भी नहीं है कि वो you know खर्चा कर सके। But looking into the performance of the government and the promises made जितने प्रॉमिस किए हैं, हम उम्मीद करते हैं कि there will be huge investment in the agriculture sector there will be huge investment in terms of food and food processing sector और हम ये भी उम्मीद कर रहे हैं कि हेल्थ सेक्टर में भी केंद्रीय सरकार काफी बजट एलोकेशन करेंगे ताकि लोग लोगों को कई सुविधाएं जो यूटिलिटीज हैं यू सी सर आज लोगों का यूटिलिटीज क्या है? हेल्थ एजुकेशन शेल्टर ट्रांसपोर्ट ये ये सारे सेक्टर्स में उनको कम से कम पैसे में ये उपलब्धि you know उनको उपलब्ध करवाना चाहिए।
तो अगर सम अप करें इस आधे घंटे के डिस्कशन को तो कुछ बातें तो यहाँ पर साफ हैं और वित्त मंत्री जी को कंज्यूमर की आवाज यहाँ पर सुननी होगी। इन्फ्लेशन पर ध्यान देना होगा, एग्रीकल्चर सेक्टर पर ध्यान देना होगा। आम आदमी जो कह रहा है यहाँ पर कि आप जो बेस रेट है टैक्स स्लैब में वो उसे ढाई लाख से बढ़ाकर तीन लाख कीजिए, साढ़े तीन लाख कीजिए ताकि उसकी जेब में थोड़ा ज्यादा पैसा आए। एजुकेशन सेक्टर पर ध्यान देना होगा, हेल्थ सेक्टर पर ध्यान देना होगा और जब इन सब चीजों पर ध्यान देंगे तभी देश यहाँ पर आगे बढ़ेगा। इस बजट पर सबसे बड़ी कवरेज हम लगातार आपको Zee Business पर दिखा रहे हैं। बहुत सारी एक्सक्लूसिव स्टोरीज भी आप हमारे चैनल पर देख रहे हैं और बजट से जुड़ा हर अपडेट भी हम आपको Zee Business पर देंगे। तो इस खास कार्यक्रम में इतना ही। आप सभी खास मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। नमस्कार।